कई लोगों को नेचर से बहुत प्यार होता है और वो नेचुरल ब्यूटी से भरी कई जगों के आसपास रहना चाहते हैं हमारे आसपास कई तरह की जगें मौजूद हैं इन में से कुछ जगों पर जाने पर काफी सुकुन मिलता है तो वहीं कई इतनी रहष्य में और डरावनी है कि वहाँ जाने से लोगों की रुख काप जाती है पर दुनिया भर में कुछ ऐसी जगा भी है जहां किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं है अंडमान का नौर्थ सेंटिनल द्वीप बहारी लोगों के लिए पूरी तरह प्रतिबंध है इस द्वीप पर सिर्फ नाव के जर्ये पहुँचा जा सकता है द्वीप में आज भी साथ हजार साल पुराने इंसान कबिला रहता है उनका बहारी दुनिया से कोई संपर्क नहीं है इस जंजाती और उनकी इलाके को संरक्षित शेणी में रखा गया है वहाँ पहुँचने की कोशिश करने वालों पर ये कबिला हमला करता है और उन्हें मा डालते है ऐसे में यहां किसी भी बहारी शक्ष की एंट्री पर बैन है ब्राजिल के शहर साओ पाउलो से करीब 36 किलोमेटर दूर इस ड्वीप में सापों का राज चलता है यहां सापों के कुल 4000 प्रजातियां हैं जिन में से कुछ बिहद विशैले साप हैं इस आइलेंड पर जाने वाले कभी जिन्दा वापस नहीं लोडते सुरक्षा कारणो के चलते ब्राजिल सरकार ने महां टूरिज्म पर बैन लगा रखा है यहां रिसर्च के लिए वैग्यानिक ही जा सकते हैं दक्षिनी दूफ के पास मौझूद हर्ड आइलेंड एक ज्वाला मुख्य द्वीप है हिंद महासागर की गहराई से निकले इस द्वीप में आज भी बिग बेन नाम का ज्वाला मुख्य सुलग रहा है सुरक्षा कार्णो और प्राकरतिक संरक्षन के चलते 370 वर्ग किलोमीटर के इस द्वीप टूरिस्ट की आवजा ही बेन है 2010 ईशापूर्व में मारे गए चीनी समराट किंग शी हुआन का यह मकबरा लोगों के लिए एक रहष्य बना हुआ है यहां हजारों सैनिकों की मूर्थियां है मकबरे के बाहर कई तरह के ट्रैप लगाए गए है करीब 2000 साल से यह जगा संरक्षित है